नमस्कार रेल साथियों, राजभाषा के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल लेटेस्ट पेपर है और सीनियर क्लर्क का ये पेपर है। ग्रुप में इसका टेस्ट लिया जा चुका लिया जा चुका है। ग्रुप में टेस्ट के दौरान काफ़ी रेल साथियों के नब्बे नाइन ज़ीरो प्लस नंबर हैं। बी आर क्लासेज की तरफ़ से उनको बहुत बहुत बधाई। अच्छा स्कोर कर रहे हैं और काफ़ी रेल साथी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, ग्रुप में टेस्ट देते हैं। उनकी जो आंसर की होती है पेपर की मेरे पर्सनल नंबर पे आती है, तो जब मैं देखता हूँ उनके नाइन ज़ीरो प्लस नंबर हैं तो मुझे बहुत ही खुशी महसूस होती है। तो इसी तरह आप प्रदर्शन करते रहे तो कोई माइका लाल आपको विभागीय परीक्षाओं में सफल होने से नहीं रोक सकता है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। राजभाषा के ये दस प्रश्न हम इस वीडियो में लिए हैं और ये जो सीनियर क्लर्क का पेपर है ये आपके कंडक्ट हुआ है उनतीस अप्रैल 2023 को ये कंडक्ट हुआ है। उनतीस अप्रैल 2023 को ये कंडक्ट हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। राजभाषा का यहाँ पहला प्रश्न है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी भाषाएँ वर्णित हैं? देखिए साथियों, जो वर्तमान में है, जो भारतीय संविधान है, उसमें वर्तमान में 22 भाषाएँ हैं। जो लोग तैयारी करते हैं वो जानते भी होंगे, यदि आप नए हैं तो जान लें। 22 भाषाएँ हैं और शुरुआत कहाँ से हुई थी? 14 भाषाओं से। शुरुआत 14 भाषाओं से हुई थी। शुरू में 1950 में जब भाषाएँ ली तो उस समय 14 भाषाएँ थी संविधान की शुरुआत में। फिर ये 1950 में 14 थी, तो उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ के अंतर्गत एक भाषा जोड़ी गई, वो जोड़ी गई सिंधी भाषा जोड़ी गई, एक भाषा जोड़ी गई सिंधी उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ी गई 21वें संविधान के संशोधन के तहत। 21वां संविधान संशोधन हुआ था, उसके तहत ये एक भाषा जोड़ी गई सिंधी, तो चौदह एक प्लस ये पंद्रह हो गई।
उसके बाद क्या हुआ, तीन भाषाएँ और जोड़ी गई, तीन भाषाएँ और जोड़ी गई, वो जोड़ी गई आपके उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई, उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई। और वो भाषाएँ थी आपकी नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। उन्नीस सौ बानवे में जो जोड़ी गई वो भाषाएँ थी आपकी नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। तो ये पंद्रह और तीन अट्ठारह भाषाएँ हो गई। अट्ठारह भाषाएँ कब हुई? ये उन्नीस सौ बानवे में हुई। और आपका जो संविधान संशोधन था वो था इकहत्तरवां संविधान संशोधन, इकहत्तरवां संविधान संशोधन था। तो ये टोटल उन्नीस सौ बानवे में अठारह भाषाएँ हो गई। अब यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो ये नेपाली भाषा जो यहाँ जोड़ी गई है वो एकमात्र विदेशी भाषा थी। इन बाईस भाषाओं में जो नेपाली भाषा जोड़ी गई है वो एकमात्र विदेशी भाषा थी। यहाँ यह आपको ध्यान रखना है। तो ये अट्ठारह भाषा हो गई। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में बानवेवा संविधान संशोधन हुआ, बानवेवा संविधान संशोधन हुआ। उसमें चार भाषाएँ जोड़ी गई, उसमें चार भाषाएँ जोड़ी गई, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। एक बार पुनः रिपीट कर रहा हूं, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। तो ये अठारह और चार बाईस भाषाएँ हो जाती हैं आपकी। तो ये बानवे संविधान संशोधन था जिसके तहत चार भाषाएँ जोड़ी गई, तो अठारह और चार बाईस भाषाएँ आपकी हो गई। इस प्रकार से जो आपका ये ऑप्शन बी है, यहाँ ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये यहाँ आपको ध्यान रखना है। तो बी आंसर इसमें ले लेंगे, एक सौ एक में बी, बाईस भाषाएँ आपका यहाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ ये ध्यान रखने वाली बात है। दूसरी यहाँ ध्यान रखने वाली जो बात है वो ये है कि जो अंग्रेजी है, जो अंग्रेजी है वो इन बाईस भाषाओं में शामिल नहीं है। ये प्रश्न पूछा जाता है कई बार, इसलिए मैंने आपको ये बताया है। यहाँ ये ध्यान रखने वाली बात है। और नेपाली एकमात्र विदेशी भाषा है जो इन बाईस भाषाओं में शामिल है। इसके बाद हम नेक्स्ट शुरुआत करते हैं एक सौ दो। एक सौ दो प्रश्न है इसमें, भारतीय संविधान में भाषाएँ किस अनुसूची में वर्णित हैं? तो भारतीय संविधान की जो अनुसूचियाँ हैं वो जो आठवीं अनुसूची है उसमें भारतीय भाषाओं का, भारतीय संविधान की भाषाओं का उल्लेख किया गया है। और उसके जो अनुच्छेद हैं वो अनुच्छेद मैं बता देता हूँ, वो तीन सौ तिरालीस से तीन सौ तिरालीस से थ्री फोर थ्री से तीन सौ इक्यावन तक इनमें वर्णित है। तो यहाँ हम जो आंसर लेंगे वो ऑप्शन डी लेंगे, अनुसूची एट, आठवीं अनुसूची में वर्णित है।
तो यहाँ हम जब बात हो रही है तीन से तीन सौ इक्यावन तक की बात हो रही है तो मैं इनका भी बता देता हूँ। तीन में जो है वो संघ की राजभाषा हिंदी होगी, देवनागरी लिपि होगी और अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा जो वो अंकों का जो रूप मान्य होगा वो अंतर्राष्ट्रीय रूप मान्य होगा, ये तीन में है। उसके बाद हम यहाँ तीन की बात करें तो तीन में राजभाषा के संबंध में आयोग और संसदीय समिति के गठन से संबंधित है। 345 की हम यहाँ बात करें तो वो राज्य की राजभाषा और राजभाषाओं से संबंधित है। 346 की हम बात करें तो राज्यों या किसी राज्य और संघ के बीच पत्र आदि की भाषा से संबंधित है। उसी प्रकार हम यहाँ तीन की बात करें तो तीन किसी राज्य की जनसंख्या के किसी भाग द्वारा बोली जाने वाली भाषा को राष्ट्रपति द्वारा मान्यता प्राप्त करने से है। ये आपके तीन सैतालीस में है। उसी प्रकार हम यहाँ थ्री फोर एट की बात करें, आर्टिकल थ्री फोर एट तो इसमें आपके हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट और उसके अधिनियमों, विधेयकों आदि के लिए प्रयोग की जाने वाली भाषा से संबंधित है। इसके बाद हम यहाँ थ्री फोर नाइन की बात करें तो ये भाषा से संबंधित कुछ विधियाँ अधिनियमित करने के लिए विशेष प्रक्रिया इसमें है आर्टिकल थ्री फोर नाइन में। इसी के साथ हम यदि यहाँ 350 की बात करें तो 350 में यथा निवारण के लिए अभ्यावेदन में प्रयोग किए जाने वाली भाषा से संबंधित है। और जो लास्ट आपका बचा 359 यहाँ इसकी हम बात करें तो हिंदी भाषा के विकास के लिए केंद्र सरकार को निर्देश है, जैसे हिंदी का प्रचार प्रसार करना, हिंदी के विकास को बढ़ावा देना, ये आर्टिकल तीन सौ इक्यावन में है। तो चलिए, ये था आपका सारा। अब 103 की ओर चलते हैं। 103 जो प्रश्न है उसमें पूछा गया है, हिंदी में प्राप्त शत प्रतिशत पत्रों के उत्तर किस भाषा में दिया जाना चाहिए? तो हिंदी का हिंदी में दिया जाना चाहिए, हिंदी का हिंदी में दिया जाना चाहिए। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 104 नंबर का जो प्रश्न है उसको देखते हैं। केंद्रीय सरकार के अधिकारियों व कर्मचारियों के लिए निर्धारित हिंदी भाषा प्रशिक्षण कितने हैं? तो ये तीन है, प्रबोध है, प्रवीण है, प्राज्ञ है, उपरोक्त सभी है, तो ये राइट हो जाएगा। इसके अलावा एक पारंगत होता है, वो प्राज्ञ का हिस्सा होता है, उसी को एक ही माना गया है। तो हमेशा तीन पाठ्यक्रम है, प्रबोध, प्रवीण, प्राग। प्रबोध है जो वर्किंग डे जिसका 25 है और प्रवीण का 20 है और इसका 15 है। ये प्राइमरी लेवल का है, यानी कि एक से पांचवी तक का है, और ये मिडिल लेवल का है, यानी कि छठी से आठवीं तक का है, और प्राज्ञ आपके सेकेंडरी लेवल का है, यानी कि नाइन टू टेन, यानी कि नौवीं से दसवीं तक का है। तो इतना आपको यहाँ ध्यान में रखना है। तीन पाठ्यक्रम है, प्रबोध, प्रवीण और प्राज्ञ।
उसके बाद हम बात करते हैं 105 105 प्रश्न नंबर की। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन राजभाषा विभाग का गठन किया गया। तो ये आपके 1975 उन्नीस सौ पिचहत्तर में किया गया था। ऑप्शन सी आपका यहाँ बिल्कुल एक्यूरेट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हम बात करें 106 की। यदि किसी व्यक्ति को उच्चतम न्यायालय में कोई जनहित याचिका लगानी हो तो वो किस भाषा में देनी चाहिए? तो यहाँ उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। तो सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका लगाने के लिए आपको इंग्लिश भाषा का प्रयोग करना पड़ेगा, यानी ओनली इंग्लिश, केवल अंग्रेज़ी। ऑप्शन सी आपका यहाँ राइट आंसर है। उसके बाद निम्न में से कौन सुमेलित है? सुमेलित में हम देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश तेलुगु, ये तो बिल्कुल करेक्ट है। केरल केरल का तमिल ये गलत है। गोवा की अंग्रेज़ी ये भी गलत है। जम्मू एंड कश्मीर कश्मीर गलत है। इसमें तो पहला जो ऑप्शन है आंध्र प्रदेश तेलुगु आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 108 की बात करें 108 अरुणाचल प्रदेश में कौन सी मुख्य क्षेत्रीय भाषा है? तो अरुणाचल प्रदेश की जो मुख्य क्षेत्रीय भाषा है वो अंग्रेज़ी है। इसके साथ यहाँ आप सिक्किम और नागालैंड को भी ले सकते हैं, यानी कि अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम और नागालैंड। सिक्किम और नागालैंड को भी आप यहाँ ले सकते हैं। इनकी जो क्षेत्रीय भाषा है वो अंग्रेज़ी है। यहाँ ये ध्यान रखने वाली बात है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है, सुपरहिट प्रश्न है, अच्छा है। नेक्स्ट प्रश्न की हम यहाँ बात करें 109 डोगरी भाषा भारत के किस राज्य क्षेत्र में बोली जाती है? तो डोगरी भाषा आपके जम्मू एंड कश्मीर प्रांत में बोली जाती है, तो ये पहला ही ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न नंबर 110 है, निम्न में से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित नहीं है? नेपाली है, क्योंकि ये उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई थी, बानवे इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी तीनों भाषाएँ जोड़ी गई थी। नेपाली एक 22 भाषाओं में एकमात्र विदेशी भाषा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये तो आठवीं अनुसूची में है, नेपाली शामिल है। कश्मीरी भी ये 2003 में जोड़ी गई थी, तो ये संविधान संशोधन आपका बानवे था। बोडो, डोगरी, मैथिली, नेपाली, मणिपुरी और कश्मीरी नहीं, सॉरी साथियों, ये उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई थी। और उसके बाद सिंधी है, सिंधी आपकी उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ी गई थी इक्कीसवें संविधान के संशोधन के तहत, इक्कीसवां संविधान संशोधन के तहत।
तो सिंधी भी शामिल है और कश्मीरी भी शामिल है, नेपाली भी शामिल है, अंग्रेज़ी है जो 22 भाषाओं में शामिल नहीं है। यहाँ मैंने ऊपर के प्रथम प्रश्न में भी ये बताया है आपको कि अंग्रेज़ी जो भाषा है वो 22 भाषाओं में शामिल नहीं है। जो संविधान की भारतीय आठवीं अनुसूची है, आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएँ हैं उनमें अंग्रेज़ी शामिल नहीं है। ये कई बार पूछा जाता है, तो आप लोग इसका ध्यान रखें, अंग्रेज़ी शामिल नहीं है। एकमात्र विदेशी भाषा नेपाली है, ये 22 भाषाओं में शामिल है, जो कि इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई थी। ये ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा 110 में? यहाँ आंसर डी हो जाएगा अंग्रेज़ी, आंसर डी हो जाएगा, डी आंसर आपका यहाँ करेक्ट हो जाएगा अंग्रेज़ी। तो चलिए साथियों, इसी के साथ आपका ये वीडियो समाप्त हो जाता है। राजभाषा के 10 प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण थे जो इस वीडियो में हमने लिया। ग्रुप में टेस्ट सीरीज़ चल रही है, टेस्ट सीरीज़ में आप भाग लें और भाग लेने से आपके लेवल का पता पड़ेगा और आपको एहसास होगा कि हमारा लेवल क्या है, किस लेवल पे हम चल रहे हैं। नया ग्रुप भी बहुत तेजी से चल रहा है और अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है। एमई और जेई का ग्रुप है। एमई और जेई में आप निःशुल्क प्रवेश ले सकते हैं और इस ग्रुप में भी टेस्ट शुरू हो चुका है। रेल साथी है, काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं, अच्छा डिस्कस हो रहा है। कई गलत जो जवाब थे उनका सुधार हो रहा है, गलत प्रश्नों का करेक्शन हो रहा है, जो गलत उत्तर थे उनका करेक्शन हो रहा है, विथ प्रूफ से हो रहा है और आप इसमें निःशुल्क जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए हुए रहते हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही जो वेलफेयर इंस्पेक्टर एपीओ बनना चाहते हैं उनका ग्रुप भी अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है, वीकली टेस्ट रेगुलर लिए जा रहे हैं और सुधार की ओर है। बहुत कम समय में बी आर क्लासेज ने ऊंचाइयाँ छुई हैं, कई सफलताएँ दी हैं और काफ़ी लोगों को पदोन्नति का लाभ मिला है। तो चलिए, thank you very much, thanks for watching this video. फिर मिलेंगे किसी प्रकार के कांटेक्ट के लिए या किसी प्रकार की पूछताछ के लिए आप eight double zero three eight two six four zero eight पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you very much, धन्यवाद।